नमस्कार, यदि आप पुलिस एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये वीडियो क्विज टेस्ट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसलिए आप इस वीडियो क्विज टेस्ट को ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, अशोक चक्र में कितनी तिलियां होती हैं? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पाँच सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चौबीस। क्वेश्चन नंबर टू, सबसे बड़ी हड्डी फीमर शरीर के किस हिस्से में पाए जाते हैं? फीमर शरीर के किस हिस्से में पाए जाते हैं? सही आंसर हो जाएगा थाई, ऑप्शन नंबर डी जांघ में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, भारत से अलग होकर बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ? भारत से अलग होकर बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ? यह प्रश्न हाल ही के एग्जाम में आया था। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ? उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर फोर, स्वतंत्र भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? सही आंसर हो जाएगा option number B Sardar Vallabh Bhai Patel. Question number five, RBC का जीवन काल कितना होता है? लाल रक्त कणिका का जीवन काल कितना होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ बीस दिनों का। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या है? यह भी सवाल आया था। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या है? सही आंसर हो जाएगा option number A Siddharth. Question number seven, निम्न में से किसने भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था? निम्न में से किसने भारत पर सर्वप्रथम आक्रमण किया था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अरबों ने। क्वेश्चन नंबर एट, गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ऋग्वेद में। क्वेश्चन नंबर नाइन, मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी छोटी आंत में। क्वेश्चन नंबर टेन, कालीबंगन किस प्रदेश में स्थित है? यह भी प्रश्न आया था। कालीबंगन किस प्रदेश में स्थित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान। आगे प्रश्न है, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए। धन्यवाद। आगे सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? बहुत अच्छे सवाल हैं। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 21 मार्च को। क्वेश्चन नंबर 12, केंद्रीय कृषि मंत्री निम्न में से कौन है? पूरे वर्ल्ड में चर्चा का विषय बना हुआ है। केंद्रीय कृषि मंत्री निम्न में से कौन है? आंसर होगा option number C, Narendra Singh Tomar. Question number 13, dash का प्रयोग करके दूध में पानी की मिलावट की जांच किया जा सकता है। डैश का प्रयोग करके दूध में पानी की मिलावट की जांच किया जा सकता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लैक्टोमीटर का इस्तेमाल करके दूध की जो, हाँ, लैक्टोमीटर आपको पता है दूध में जितने पानी के अमाउंट होते हैं वे पता लगा लेता है। क्वेश्चन नंबर 14, विश्व व्यापार संगठन में कितने सदस्य होते हैं? विश्व व्यापार संगठन में कितने सदस्य होते हैं? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में आया था, एकदम ताज़ा सवाल है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक सौ चौंसठ सदस्य होते हैं विश्व व्यापार संगठन में। क्वेश्चन नंबर 15, निम्न में से किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? निम्न में से किस राज्य की सीमा म्यांमार से नहीं लगती है? सही आंसर हो जाएगा option number A, Uttar Pradesh. Question number 16, निम्नलिखित में चमकीला ग्रह कौन सा है? निम्नलिखित में चमकीला ग्रह कौन सा है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शुक्र ग्रह। इसे भोर का तारा, पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 17, राज्यसभा धन विधेयक को अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? यह सवाल 2021 के एग्जाम में आया है। राज्यसभा धन विधेयक को अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 14 दिनों तक। क्वेश्चन नंबर 18, इंसुलिन की कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? इंसुलिन के कमी के कारण होने वाला रोग कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा option number B, diabetes. Question number 19, सूर्य में नाभिकीय ईंधन है, सूर्य में नाभिकीय ईंधन है। सही आंसर हो जाएगा option number C hydrogen. Question number बीस, पहला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप को किसने जीता? ये सवाल पिछले पुलिस वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे और आपने उस वीडियो को देखा था, राइट आंसर कमेंट करा था, तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, हमारा भारत जीता था। बहुत लोगों ने कमेंट करा था वेस्ट इंडीज, भाई भारत जीता था, ध्यान रखिएगा। पहला T twenty cricket world cup Bharat जीता था। आपके लिए एक सवाल है, निम्नांकित में से कौन स्तनधारी नहीं है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। और आप अपने लक्ष्य को फिक्स करिए, आपको रेगुलर मेहनत करना होगा, एक प्लान बनाइए, सिलेबस को देखिए और रेगुलर मेहनत करेंगे तो आपको सफलता एक दिन में नहीं लेकिन एक दिन जरूर मिलेंगे। और हमारे सभी वीडियो को आप देखिए, डेली जो भी वीडियो अपलोड होता है, क्योंकि वहाँ से आपके एग्जाम में निश्चित रूप से सवाल पूछे जाएंगे। इस बात, बात की पूरी गारंटी है। आप सेल्फ स्टडी रेगुलर करें, अपने सिलेबस को मद्देनज़र रखते हुए आप यदि स्टडी करते हैं तो आपको सफल होने में टाइम नहीं लगेगा। आप देखते हो पोलिंग जो होता है उसमें कितने सिंपल सवालों का आंसर कितने रॉन्ग तरीके से देते हैं लोग, तो कंपटीशन ज़्यादा कोई टफ है नहीं, लेकिन आप एवरेज स्टूडेंट भी हैं और आप रेगुलर हैं तो आपका एक दिन टॉपर होना तय है। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।